Dear students, आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे short trick to remember the spectrochemical series. Short trick to remember spectrochemical series. Spectrochemical series क्या होती है बेटा, और उस सीरीज के अंदर एलिमेंट्स को कैसे अरेंज किया जाता है या उन एलिमेंट्स को हम याद कैसे करेंगे SHORT TRICK के अंदर, वो हम आज पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको SHORT TRICK बताऊं, उससे पहले आपको पता होना चाहिए वर्डिंग होती है हमारी सी एफ एस ई, जिसको बोलते हैं क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन, या इसको बोला जाता है स्प्लिटिंग भी बोल देते हैं, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी, जिसको डिनोट किया जाता है डेल्टा के द्वारा। ये क्या होती है बेटा, जब हम इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया था स्प्लिटिंग होती है, मान लिया डी ऑर्बिटल है एनर्जी के साथ, दो एनर्जी लेवल के अंदर उसकी जो स्प्लिटिंग हो रही थी इस तरह से, तो ये जो इनके बीच का जो एनर्जी गैप का था, यहाँ पे जो एनर्जी थी हमने जीरो ली थी, ऊपर हमारी सिक्स डी क्यू थी और नीचे हमारी फोर डी क्यू थी, इस प्रकार से था। तो ये जो एनर्जी का गैप है, डी के जो दो सेट बने हुए हैं उनके बीच का जो एनर्जी का डिफरेंस, उसको क्या बोलते हैं बेटा, क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन या स्प्लिटिंग एनर्जी। तो क्या होती है crystal field stabilization energy? It is defined as the difference of energy difference of energy between two sets of d orbital. जब हम दो डी ऑर्बिटल जो हमारी स्प्लिटिंग हो रखी है उनके बीच का जो एनर्जी का गैप उसको क्या बोलते हैं हम, सी एफ एस ई। अब डी ऑर्बिटल ही जरूरी नहीं है, इससे पहले हमने एफ ऑर्बिटल की भी स्प्लिटिंग हुई थी जो तीन के अंदर टूटा था, वो भी हम यहाँ पे ले सकते हैं। तो इस गैप को क्या बोलते हैं हमें, डी ऑर्बिटल। और स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या हो जाएगी बेटा, जब हम एलिमेंट्स को अरेंज कर दें किसके अकॉर्डिंग, उनकी सी एफ एस ई के अकॉर्डिंग, वो सीरीज क्या कहलाते हैं बेटा हमारी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। तो यहां से मैं डिफाइन कर सकता हूं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या होती है। It is defined as the series obtained when ligands are arranged when ligands are arranged according to their C F S E, मतलब crystal field stabilization energy.
तो जब हम एलिमेंट्स को इस एनर्जी के अकॉर्डिंग अरेंज कर देते हैं, डेल्टा से हम इसको अरेंज करते हैं बेटा, the series obtained the series obtained is called spectrochemical series. उस सीरीज को क्या नाम देते हैं बेटा? Spectrochemical series. तो सबसे पहले हम याद करेंगे वीक फील्ड लिगेंड की SHORT TRICK, कि वीक फील्ड लिगेंड्स को जो है किस प्रकार से हम याद करें कि अगर हमें कोई दो लिगेंड दे दे, उनमें भी अगर हमें बोलता है कि बताओ भाई इनमें से ज्यादा वीक कौन सा है, तो उसके लिए हमारी सीरीज जो होगी वो क्या होगी, इसको याद कैसे करेंगे बेटा? ये जो ट्रिक थी हमें जब हम पीजी का कोर्स कर रहे थे एम एस सी का, तो हमारे एक साहिल सर थे, उन्होंने ये ट्रिक हमें बताई थी, उसमें थोड़ा सा बहुत जो है मैंने चेंजिंग करके ये ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, और उन सर का मैं तहे दिल से धन्यवाद भी करता हूँ, बहुत अच्छा हमें पढ़ाते थे, साहिल सर नाम था उनका। तो वीक फील्ड लिगेंड क्या है हमारे, इसको हम याद करेंगे बेटा, इतना बड़ा कालू था, फूला हाथ ऐसे उसका पानी भरा हो जैसे, भरा हो जैसे, आपको वैसे लाइन मैंने कंप्लीट कर देती, इसका कोई मीनिंग नहीं लिखे बढ़ेगा, आपको याद करनी है ये अक्षर, मतलब इतना बड़ा कालू था, फूला हाथ ऐसे उसका पानी भरा हो जैसे, इतना से बन जाएगा बेटा हमारा आई नेगेटिव। क्या होगा हमारा? आई नेगेटिव। बड़ा, या इसको बोल सकते हैं हम bromine, B R negative, Kalu C L negative, था इसके अंदर आ जाएगा हमारा thiocyanide, S C N A negative, फूला फ्लोरीन एफ नेगेटिव, हाथ, हाथ यानी hydroxy O H A negative, S A, S A यानी acetate C H three C O negative, क्या बोलते हैं हम इसको? एसीटेट। उसका, उसका यानी ऑक्जेलेट यानी C two O four two negative, इसको ओ एक्स से डिनोट किया जाता है। पानी, पानी मीन्स से एच टू। तो ये बेटा आपकी SHORT TRICK हो गई किसको याद करने के लिए, वीक फील्ड लिगेंड को याद रखने के लिए। तो क्या होगी वीक फील्ड लिगेंड के लिए हमारा I negative less than B R negative less than C L negative less than S C N negative less than F negative less than O H negative less than C H three C O negative less than C two O four two negative less than H two, भराओ जैसे मैंने वैसे इस लाइन को कंप्लीट किया है। तो इस प्रकार से आपको ये लाइन याद है तो आप जो है आसानी से कंपैरिजन कर पाओगे। उसके बाद हम स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड को कैसे याद करें? Strong field ligand, weak field ligand का मतलब क्या है बेटा कि जिनकी जो डेल्टा की वैल्यू है, क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी की जो वैल्यू है वो क्या है, स्मॉल है। वीक फील्ड लिगेंड से हमारा ये मतलब है बेटा। उसके बाद आता है हमारा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, इसको कैसे याद करेंगे बेटा?
नवीन चंद्र सिन्हा। क्या भाई? नवीन चंद्र सिन्हा अमन पाने के लिए को मैं नीचे लिख देता हूं, अमन पाने के लिए इन दिनों दिल्ली पटियाला, इन दिनों दिल्ली पटियाला नौसेना कोर्ट, नौसेना कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं, के चक्कर लगा रहे हैं। ऐसे याद करेंगे, के चक्कर लगा रहे हैं। ये पहले वाली सीरीज की तरह यहाँ पे भी मैंने इसको कंप्लीट करने के लिए लिखा है। नवीन चंद्र सिन्हा, मतलब इसमें लिखेंगे हम एन सी एस, जो क्या होता है हमारा आइसोथायोसाइनेट। अमन, अमन यानी के अमोनिया, ठीक है, अमोनिया की इक्विवेलेंट जो है हमारा पी वाई भी होता है, ठीक है, और इससे पहले जी एल वाई भी ले सकते हैं हम, ग्लाइसिनेट भी ले सकते हैं। अमन, ये हो गया हमारा नवीन चंद्र सिन्हा। अमन पाने के लिए, के लिए तो मैंने वैसे लगाया है, पाने के लिए क्या बन जाएगा हमारा, अब यहाँ पे मैं पी वाई ले सकता हूँ क्योंकि इनकी एनर्जी क्या है लगभग है, मैंने यहाँ पे भी बता दिया था इक्वल है। अमन पाने के लिए इन दिनों, इन दिनों का मतलब क्या होगा, ई एन यानी इथाइलिन डायमीन, ठीक है। Delhi Patiala D I P Y less than, ये हो गया हमारा दिल्ली पटियाला इकट्ठा है, इन दिनों इकट्ठा है। नौ सेना कोर्ट, नौ सेना यानी एन ओ टू नेगेटिव, ठीक है, सेना यानी के सी एन नेगेटिव, कोर्ट यानी के सी ओ कार्बोनाइल के चक्कर लगा रही है। क्लियर है? तो क्या बन गया हमारा नवीन चंद्र सिन्हा अमन पाने के लिए इन दिनों दिल्ली पटियाला नौसेना नौसेना कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं। क्लियर है? अब ये और है बेटा डाइफिनाइल जो हमारा ये बना हुआ है, इसके इक्विवेलेंट ऑर्थोफिनॉल की भी जो एनर्जी होती है वो लगभग इसके सेम होती है। क्लियर है? तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं बेटा किसको, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को। अब क्वेश्चन आ सकता है बेटा, या आप अपने आप से भी क्वेश्चन कर सकते हो कि भाई इन एलिमेंट्स को ऐसे ही अरेंज क्यों किया गया, Cl negative को आगे, I negative के पीछे, या फिर C O जिसकी सबसे ज्यादा लार्ज वैल्यू है डेल्टा की। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड का मतलब क्या है, लार्ज वैल्यू OF डेल्टा।
इसलिए उनको स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बोला गया है। तो सी ओ सबसे आगे और एन सी एस सबसे पीछे क्यों नहीं गया बेटा? तो ये जो एब्जॉर्प्शन सीरीज हमें प्राप्त होती है बेटा, it is obtained on the basis of absorption of light, कि कौन सा लिगेंड कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है उसके बेसिस पर इनको अरेंज किया गया है। जो कम एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है ऑब्वियसली वीक हो जाएगा, और जो सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा वो हमारा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हो जाएगा बेटा, ठीक है। तो ये था आपका छोटा सा लेक्चर, लेकिन है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब भी आप कोई भी कॉम्प्लेक्स बनाओगे तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि वीक फील्ड लिगेंड कौन से हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड कौन से हैं। तो वीक फील्ड लिगेंड का काम क्या होता है, वो इलेक्ट्रॉन को पेयर अप नहीं करा पाते हैं बेटा डी ऑर्बिटल के अंदर, जबकि जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है अगर इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हो तो उनको अंदर की तरफ जो है पेयर अप करा देते हैं। यही दोनों के अंदर बेसिकली डिफरेंस होता है। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो उम्मीद आपको ये शॉर्ट ट्रिक अच्छे से समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे बच्चों तक पहुंचाएं ताकि उन्हें भी जो है इस लेक्चर का बेनिफिट मिल सके। Thank you.